संद कबीर निगर में चुनाओ बहिशकार हुआ है, बूद दो मेहन्या में चुनाओ बहिशकार हुआ है, बूद पार अभी तक नहीं पड़ा एक भी वोट बढ़ी खबार इस वक्त हम आपको बता रहे हैं, बूद पार अभी तक एक भी वोट नहीं पड़ा है ये बड़ी खबार इस वक्त हम आपको बता रहें संत कबीर निगर में चुनाओ बहिशकार हुआ है बूद दो मेनिया में चुनाओ बहिशकार हुआ है ये बड़ी खबार इस वक्त हम आपको बता रहे है संद कबीर निगर में चुनाओ वहिश्कार किया गया है ये इस वक्त की बड़ी खबार वहीं जौन पुर्प से बड़ी खबार आ रहे है 97 पार इवियम खराब रही है इमलो पांडे पट्टी में इवियम खराब रही है करीब 45 मिनट तक मद्दान वहां पर रुका रहा है ये बड़ी खबार हम आपको बता रहे हैं करीब 45 मिनट तक मद्दान वहां पर रुका रहा है कोई प्रियागराजश में डिप्टी सीम के शुपर साद मौर ने न्यूजटीन से कहा कि मदाता विक्सित भारत के लिए वोट कर रहे हैं भारतिय इंतापार्टी की बड़ी जीत होगी बहुत अच्छा उसा है मैं देख रहा हूँ पांच चरण में जो मदान का प्रतिशत रहा है उससे अधिक मदान का प्रतिशत इज़वार दिखाई दे रहा है जो रुज़ान है और लोगं के अंदर उसा भी है और जब सहर उत्तरी का मदाता घर से निकलना शुरू कर दे तो यह आप समझ सकते हैं कि मजबूत भारत के लिए मजबूत पुर्धान मंती लोग बनाना चाहिए यह आपका यह ग्रीच शेत्र भी है यहां दो सीटे हैं आपने फूलपुर पर पहली बार जो एक कमल खिलाया था और एक एक इतिहासिक जीत दर्ज की थी तीन लाग से जैसे 2014, 2019 वेसे 2024 सब दो लड़कों की जोड़ी कह रही है कि 400 पार नहीं 400 हार क्या कहेंगे इसको लिकर उनके बयान आप 2014 से 2022 के बीच में इतने सुने हैं उनके बयान इसी प्रकार के रहे लेकिन जब रिजल्ट आया तो खोदा पहार निकली पी चुहिया चार जून को क्या होने जा रहा है आखरी सबाई चार जून को 400 पार होने जा रहा है तीसरी बार मोधी सरकार बनने जा है ये देश मजबूत भारत के लिए लोग मजबूत परदान मंतिरी के लिए विक्सित भारत के लिए आत्मिरबर भारत के लिए लोग मजदान कर रहे हैं सबसे पहले हम सीधे चलते हैं फराज सिद्धिगी के पास सिद्धिगी साब किश्व प्रसाद मौरे ने न्यूस एटीज से बातशीत की करें हैं कि चार जून को चार सो पार लेकिन आप करें हैं कि चार जून को चार सो हार आपकी पार्टी के नेता भी इस तरीके के बयान द देख रही है देखिए समाजवादी पार्टी इस बार 79 सीटे जीत रही है और जो बनारस की सीटे उसमें तगली फाइट है उसमें भी हमारे जीतने की चांसे बहुत ही जादा हाई है मेरा नाम सही कर दी है फराज की द्वाई नाम है दूसरी बात मैं यह बोल ला था कि देख पिशली बार 303 सीटे इन्हों ने जीती थी उसमें से इन्हों ने 112 लोगों के टिकट ही काट दी है इसका मतलब यह हुआ कि 112 सांसदों से जब भारतिये जनता पार्टी की लीडर्शिप और भारतिये जनता पार्टी स्वेम खुश नहीं है तो आप सोचिए कि जनता इन से क टिकट काट दिया जो पचास हजार या उससे कम वोटों से जीते थे चलिए मानलिया साथ कि उनकी जीत का जो अंतर था वो बहुत कम था इसलिए टिकट काट दिये गए लेकिन जो पांच लाग से भी जादा जो वोट से जीते थे उनमें से भी 47% लोगों का टिकट काट दि है तो जनता का क्या हलोगा बिल्कुल बहुत बात आपने की फराज साब एक बात क्या आपकी तारीफ होगा क्या आपने का सेविंटी नाइन सीट्स बस मुझे एक छोटे सवाल का आप जवाब दे दिजिए मुझे आंकला बता दिजिए कि इंडी गटबंदन पूरे देश फ कार है इसके खिलाव जनता चुनाव मैदान में है पराज साब की बात को आपने सुन लिया होगा आप चार सो पार की बात कर रहे हैं वो चार सो हार की बात कर रहे हैं पराज साब कह रहे हैं कि तीन सो का स्कोर हम आसानी से पार कर लेंगे क्या कहीं गया देखे एक शेर और में उभरता चला गया तो जूट की करता चला गया मगर उसका चेहरा उतरता चला गया देखें यह वो लोग है जो उत्तर प्रुदेश के विधान सभा में 400 सीट जीत रहे तो यह लोग पूरी तरह से हताशा निराशा के शिकार हो चुके हैं और इसकी वज़े से गर्मी भी है तो दिमाग पे भी थोड़ा असर गया है इनके तो इसलिए उलजूल बयान दे रहे हैं बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में 79 सीट जीत रहे हैं अरे उत्तर प्रदेश में आपकी जो बची हुई सी भी बात जब तो वड़ी बात है जब फिरास साब कुछ कहना चाहरा है रहे हैं अगवार जी फरास साब देखे गर्मी का जो असर है मुझे लगता है कि मानिये हों मिनिस्टर साहब के भी कुछ हो गया था क्योंकि जब पांचमा चरल हम निकला तो बोलने लगे के हमारी जो साउथ में पिछले पांच चुनाओं में आप कितनी सीटे हैसी थी कि जिस पर चुनाओं जीते नहीं थे हरे साप जितनी सीटों पर ठीक से चुला और लड़ नहीं रहा है उससे साधा बता रहें कि जीत रहें और आनन दूबे जी हमारे भाई हैं ये बोलना है गर्मी का असर मेरे उपर हो गया अरे साथ एक एक बयान पूलपूर से भी बड़ी खबर आए है भूत एक्सोटरानवे और एक्सोटरानवे की इवीयम खराब हुई है आदा घंटे तक मददान वहां पर बादे तरह है दूसरी इवीयम आने के बाद वहां पर वोटिंग चुरू हुई है यह बड़ी खबर हम आपको बता रहे है तो यहाँ पर कई जगों से इस तरह की खबरे आ रहे हैं कि इवीयम खराब हुई है और लगबग आदा घंटा 35-40 मिट का वक्त जो है वोटिंग का प्रभाव हो रहा है रुक रहा है वहाँ पर वोटिंग और आजमगर से समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी धर्मेंद रियादाब ने अपनी जीत का दावा किया है लोग बहुत ब्यापक सयोग करेंगे समर्थन करेंगे लोगतंत बचाने को समिधान बचाने को आरचण बचाने को और बीज़ेपी की नफट की राजनीद को खतम करने को आज भी सोचिए दिल्ली के सरे का बयान दिया गया है इस सब चीज़ों के खिलाब वालोग मद्दान करेंगे और एहतियासिक समर्थन मिलेगा मुझे अडमिस्टिशन से कोई अपील योग खास्ता और से जिस तरह से राई लक्शन हुआ था यहां पर बज़र्गों को आने से रोका जा रहा था जब हमारे यहां के वरकर्स ने फॉन किया तो मैं आया हूं लेडिज बज़र्ग बीमार लोगों को लाने से रोक रही थे एडमिस्टिशन के लोग परसासन के लोग इसलिए उनकी खबर पर ही मैं तरुम्द पहुंचा नहीं है और एत्यासिक जीत होगी जंता निकल नहीं है जंता का सुबकामनाएं सद्भामनाएं